हेलो ओके, हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures के इस लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। तो P Block की इस धमाकेदार क्लास में मैं आशीष सिंह पंवार आप सभी का बेसब्री से इंतजार कर रहा था और आज आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। संडे का यह दिन है, सभी लोग सो रहे होंगे, बट हम लोग तब पढ़ते हैं जब सब सोते हैं और हमारा रिजल्ट फिर ऐसा आता है कि आंखें सबकी खुलती हैं और इतनी खुल जाती हैं कि ये क्या हो गया। तो उसी दिन को अचीव करने के लिए कि जब रिजल्ट आए, और जब रिजल्ट आए तो आप सभी बच्चों के पेरेंट्स, आपके टीचर्स, जिन्होंने भी आपके साथ मेहनत करी हो जीवन में, आपको किसी भी तरह से समझाया हो, या जो आपसे आशाएं रखते हैं, या जो आपके हितैषी हैं, उन सबके चेहरों पे एक मुस्कान आए और उस मुस्कान का एक हिस्सा हम भी बने। इसलिए हम लोग आज के दिन संडे को भी पढ़ाने का प्रयास करते हैं ताकि जितना हो सके आपको बेस्ट कंटेंट मिलता रहे और आपकी पढ़ाई कभी भी अफेक्ट ना हो। देखो, गपशप तो आपको संडे गपशप को काफ़ी बच्चे मिस कर रहे हैं, गपशप भी करेंगे, बट गपशप बातें होती रहेंगी, पढ़ाई ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगले संडे आपका टेस्ट होगा, इस संडे टेस्ट नहीं हो पाया, उसके पीछे रीज़न बहुत सिंपल है कि हम लोग चाह रहे थे कि थोड़ा सा जेई का लेवल का क्वेश्चंस और रेडी हो जाए, थोड़ा सा अच्छे अच्छे चैप्टर्स और हो जाएं, फिर स्टार्ट करेंगे। तो ठीक है, नेक्स्ट वीक से आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट संडे को आपका टेस्ट है। आपने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री नाम का केमिस्ट्री का जो आपका टॉपिक है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, उसका आपका टेस्ट होगा संडे को, और फिजिक्स में किसका होना है वो आपको डिसाइड करके हम बता देंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सभी का बहुत बहुत स्वागत। P Block में हमने पहले जो कुछ भी पढ़ा था आज उसी को अपडेट करते हुए आगे बढ़ेंगे। आप सभी के कमेंट्स एक बार देख लेता हूँ। ऑडियो वीडियो सब कुछ परफेक्ट है, जल्दी से बता दो। हाँ जी, बहुत बढ़िया, आवाज़ बढ़िया आ रही है, बहुत अच्छी बात है। बिट्टू भैया की क्लास लाइव कोशिश करते हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं, चलिए शुरू करते हैं। P Block पढ़ेंगे। चलो हेडिंग लगाओ बच्चा, P Block. आप सभी को याद होना चाहिए कि जब मैंने ये चैप्टर शुरू किया था तो आपसे एक वादा किया था, जब मैंने चैप्टर शुरू किया था तो आपसे एक प्रॉमिस किया था। वो प्रॉमिस याद है? प्रॉमिस ये था कि हम ऐसे पढ़ेंगे, हम ऐसे पढ़ेंगे कि सारा का सारा कंटेंट क्लास में ही याद हो जाए, घर ले जाने के लिए कुछ नहीं बचना चाहिए। सर हम तो घर से ही पढ़ रहे हैं, घर ले जाने का मतलब है क्लास खत्म करने के बाद कुछ नहीं बचना चाहिए, सारा यहीं याद हो जाएगा, सब चीज़ें अपन यहीं करेंगे। कमेंट सेक्शन भर जाना चाहिए जो भी बात मैं बोलूं उससे। हेडिंग लगाओ सभी बच्चे। आज हम ये पता लगाएंगे कि P Block के तत्वों को ढूंढते कैसे हैं। तो हेडिंग लगाओ, तत्वों को ढूंढना।
तत्वों को ढूंढते कैसे हैं। आज हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे। यहां से हम अपनी क्लास को है शुरू कर रहे हैं। ये चैप्टर एप्लीकेशन में, ये चैप्टर यूट्यूब पे होगा, सिंपल सी बात है, है ना। चलो बहुत बढ़िया, आगे सब बच्चे। हम्म ठीक है ठीक है ठीक है। एक बार टेलीग्राम पे और शेयर कर देते हैं, क्या पता कोई भूला भटका बच्चा रह जाए, नहीं आ पाए क्लास में। संडे है ना, लोगों को लगता नहीं है क्लास होगी। चलो हो गया शेयर टेलीग्राम पे, बहुत बढ़िया, गुड। तत्वों को ढूंढना शुरू करते हैं, कमेंट सेक्शन बढ़ जाना चाहिए। तत्वों को कैसे ढूंढेंगे अब हम आपको वही बताएंगे कि तत्वों को ढूंढते कैसे हैं। तत्व खोते नहीं हैं, तत्वों को ढूंढने का क्वेश्चन जो है एग्जाम में बहुत ज्यादा आता है। सबसे पहले आवर्त का पता कैसे लगाते हैं वो देखिए। आवर्त, मैं यहां पर आपको सीधी सी एक ट्रिक बता रहा हूं। सबसे बड़ा, सबसे बड़ी मुख्य क्वांटम संख्या, आवर्त होता है सबसे बड़ी मुख्य क्वांटम संख्या, खत्म। इस बात को याद कर लो, कमेंट सेक्शन भर जाना चाहिए। इस बात को याद कर लो, कमेंट सेक्शन भर जाना चाहिए। आवर्त का मतलब होता है सबसे बड़ी मुख्य क्वांटम संख्या। आप क्या करने वाले हो, आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अर्थात इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने वाले हो तत्व का। जब आप अपने तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख लेंगे, उसके बाद जो सबसे बड़ी प्रिंसिपल क्वांटम संख्या, या जिसको हम सबसे बड़ी मुख्य क्वांटम संख्या भी कहते हैं, वो जो नंबर आ रहा है वही आवर्त होता है। कम समझ में आया? कोई बात नहीं, अभी एग्जांपल दूंगा, क्लियर हो जाएगा। उसके बाद जो वर्ग है वो होता है बाह्यतम कोश के, बाह्यतम कोश के एस के इलेक्ट्रॉन, एस समझते हो ना, एस ब्लॉक के एस जो होगा उसके इलेक्ट्रॉन प्लस जो पी है उसके इलेक्ट्रॉन प्लस एक नंबर दस। अब आप बोलोगे सर ऊपर से निकल गया, समझ में थोड़ा सा कम आया, अगर एक एग्जाम्पल मिल जाता सर तो बड़ा ही मजा आ जाता है ना। ठीक है, तो एक एग्जाम्पल देते हैं आपको। मान लो मैंने आपको दिया कि परमाणु क्रमांक तैंतीस वाला एक बंदा है, मैंने आपको कहा कि परमाणु क्रमांक एक बंदा है, उसका परमाणु क्रमांक 33 है, मुझे ये बताओ कि वो कौन से आवर्त का है और कौन से वर्ग का है। तो हम इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे? सबसे पहला काम हमें यह करना है कि इसको सॉल्व करने के लिए उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना पड़ेगा। अब यहाँ जितने भी बच्चे बैठे हैं सबको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तो लिखना आता होगा ना। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने के लिए वन में केवल एस होता है, टू में एस भी होता है, पी भी होता है, थ्री में एस भी होता है, थ्री में पी भी होता है, थ्री में डी भी होता है, फोर में एस भी होता है, फोर में पी भी होता है, फोर में डी भी होता है, फोर में एफ भी होता है, फाइव में एस है, फाइव में पी भी है, फाइव में डी भी है, फाइव में एफ भी है। अब आप ये देखिएगा, ऐसे चलते हैं अपन, ऐसे चलते हैं, ऐसे चलते हैं, ठीक है। तो और हाँ, इसको दो बातें हैं, एक तो ये पता हो बस, एक ये पता हो कि एस में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, अधिकतम इलेक्ट्रॉन कितने आ सकते हैं, और साथ में ब्लॉक। बस हमें ये पता होना तो काम बन जाएगा हमारा, है ना। अगर हमें पता है कि एस ब्लॉक में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, P Block में अधिकतम छः आ सकते हैं, डी ब्लॉक में अधिकतम दस आ सकते हैं और एफ में अधिकतम चौदह आ सकते हैं, ठीक है साहब। चलिए शुरू करते हैं। तो तैंतीस है, स्टार्ट करेंगे वन एस टू। कई बच्चे आंसर भी कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में जिनसे पहले हो गया हो, है ना, ठीक है। One s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two, four s two, three d. अब चेक कर लेते हैं कितना हो रहा है। आराम से चेक करना है, कोई जल्दी वाली बात नहीं है, आराम से काम करा करो। दस, दस, बीस, भाई साहब अभी तो बात बनी नहीं है, बहुत पीछे हैं हम लोग। One s two, two s two, two p six, दस हो गए, three s two, three p six, four s two, फिर दस हो गए, बीस, उसके बाद हमें लेना पड़ेगा तैंतीस है ना, three d ten, three d ten के बाद में आएगा फोर पी थ्री। ये स्थिति है। अब ठीक है, हाँ अब सही लग रहा है। दस, दस, बीस, तीस और तीन, तैंतीस, ठीक है। अब आप सबसे पहले मुझे ये बताओ कि क्या ये P Block का सदस्य है जो आपने कल की क्लास या लास्ट क्लास में सीखा था उसके अकॉर्डिंग? तो हाँ जी सर, ये P Block का सदस्य है क्योंकि इसका जो आखिरी इलेक्ट्रॉन है वो P में जा रहा है, सही बात है। अब देखो ये जो S के आगे लिखा है ना one two two three three four three four, ये होता है प्रिंसिपल क्वांटम संख्या या फिर इसको हम बोलते हैं मुख्य क्वांटम संख्या। सबसे बड़ा नंबर कौन सा है इसमें? चार। इसका मतलब सबसे बड़ी मुख्य क्वांटम संख्या इसके अंदर जिसको हम एन बी बोलते हैं उसका मान चार है। अब क्योंकि इसका मान चार है क्योंकि क्योंकि इसका मान चार है तो एक बात तो समझ में आ गई होगी ना कि अगर इसका मान चार है तो आवर्त भी इसी के बराबर होगा। इसका मतलब ये कौन से आवर्त का सदस्य है? ये फोर्थ आवर्त का सदस्य है। ठीक है, अब ध्यान देखो, बाह्यतम कोश कौन सा हो गया इसका? फोर ही होगा। बाह्यतम कोश फोर है तो ये फोर एस टू भी बाह्यतम है और ये फोर पी थ्री भी बाह्यतम है। बाहर का कोश, बीच में थ्री एस का मतलब ये नहीं थ्री बाहर का है, बाहर का मतलब होता है सबसे बड़ा कोश, सबसे बड़े नंबर वाला कौन सा है, तो सबसे बड़ा नंबर चार ही है, तो चार से जुड़ी हुई जो भी चीजें हैं वो बाह्यतम कोश में काउंट होंगी बच्चा। तो फोर पी थ्री भी बाह्यतम कोश का बच्चा है और फोर एस टू भी जो है वो बाह्यतम कोश का है। ये समझ में आ गई बात? तो इस हिसाब से अब अगर अपन वर्ग निकालना चाहें तो वर्ग कैसे निकलेगा? वर्ग होगा, अब देखो बाह्यतम कोश के एस में कितने इलेक्ट्रॉन है? दो इलेक्ट्रॉन है, प्लस बाह्यतम कोश के पी में कितने इलेक्ट्रॉन है? तीन इलेक्ट्रॉन है, वेरी गुड। प्लस नंबर दस जो है बाय डिफॉल्ट है, नंबर दस तो आपको ऐड करना ही करना है, नंबर दस तो आपको ऐड करना ही करना है, नंबर दस तो आपको ऐड करना ही करना है। दस तीन तेरह, तेरह और दो पंद्रह, मतलब ये पंद्रहवें वर्ग का सदस्य है। तो यहां से दो बातें समझ में आई कि आवर्त इसका चार है और पंद्रहवां वर्ग है। अब जरा इस चीज को चेक कर लेते हैं कि जो हमने निकाला है वो सही है या नहीं है। चौथा आवर्त पंद्रहवां वर्ग, अब इसको चेक करो क्या सच में चौथा आवर्त और पंद्रहवां वर्ग है। चेक करो भाई, क्या सच में चौथा आवर्त और पंद्रहवां वर्ग है? क्या हम सही कर रहे हैं? ये वर्ग नंबर वन है, ये टू है, ये थ्री से लेकर के four five six seven eight nine ten eleven twelve तक है। फिर ये थर्टींथ वर्ग है, फोर्टीन्थ है, फिफ्टींथ है, सिक्सटीन्थ है, सेवनटीन्थ है, एटीन्थ है। अब आप खुद चेक करो, चौथा आवर्त वन टू थ्री फोर, ये हो गया चौथा आवर्त। आवर्त ऐसे होते हैं, चौथा आवर्त पंद्रहवा वर्ग, ये रहा पंद्रहवा वर्ग, arsenic number thirty three, arsenic number thirty three. ठीक है, जिसका रिचार्ज खत्म हो गया और रिचार्ज कर लेना, शाम को सुभाष सर की लंबी क्लास है, आठ बजे से क्लास है, तो रिचार्ज करके रखना तब तक, ठीक है। तो आर्सेनिक समझ में आ गया मैं क्या बोल रहा था बेटा? बताओ यार, ऐसे मत करो, क्लियर है कॉन्सेप्ट? ये रहा आपका आर्सेनिक थर्टी थ्री पे। तो ऐसे आप पता लगा सकते हो कि कोई भी बंदा कहाँ का है। डन, आगे बढ़े, चलो ये चीज़ खत्म होती है यहाँ पर। ऐसे आप निकाल सकते हो, किसी का भी निकालने का मन करे आपका, किसी का मतलब किसी का भी, किसी का भी निकालने का मन करे, आप आराम से इस कंसेप्ट की सहायता से निकाल सकते हो, चेक कर सकते हो।
अब आपको एक और ट्रिक बताते हैं, इंपॉर्टेंट, ये समझ में आ गया ना, ठीक है। अगर Z का मान 113 से 118 है, मतलब परमाणु क्रमांक अगर 113 से, फिर से बताइए, फिर से बताइए, एक और एग्जांपल कराते हैं फिर तो, एक और एग्जांपल बताऊं, कर लोगे यार? एक और एग्जांपल बताना है, एक और एग्जांपल बताऊं या कर लोगे? ठीक है, फिर एक एग्जांपल और कर लो। एक काम करो, z is equals to thirty six, thirty six तो हो जाएगा। एक काम करो, z is equals to eighteen का कर लो, इनकी प्रैक्टिस और कर लो, ठीक है। Z is equals to eighteen की प्रैक्टिस और कर लेते हैं, z is equals to eighteen की प्रैक्टिस और कर लेते हैं, करें 18 की प्रैक्टिस करें, one s two, two s two, two p six, दस, three s two, three p, अब खुद दिमाग लगाओ, दस हो गया, दस दो बारह, थ्री पी सिक्स, ऐसे। तो ये हो गया one s two, two s two, two p six, three s two, three p six. यहां से एक बात समझ में आती है साफ साफ कि इसमें जो सबसे बड़ा सबसे बड़ा मुख्य क्वांटम संख्या है वो कितनी है। तो यहाँ पे नंबर हाईएस्ट कहां तक जा रहा है, थ्री तक जा रहा है। तो सबसे बड़ी जो मुख्य क्वांटम संख्या है वो थ्री, तो एन का मान कितना हो गया, थ्री हो गया। इसके बाद ये जो एन का मान आता है, सबसे बड़ा एन का मान तीन ही है ना, तीन तीन सबसे बड़ा वही है, तो ठीक है, अच्छी बात है। और लास्ट इलेक्ट्रॉन पी में जा रहा है तो ये P Block का सदस्य है। ये ट्रिक सब पर काम नहीं करती, ये केवल P Block के तत्वों को ढूंढने में ही काम करती है। डी ब्लॉक के लिए अपनी अलग ट्रिक होती है, एस ब्लॉक के लिए अपनी अलग ट्रिक होती है और एफ ब्लॉक के लिए अपनी अलग ट्रिक होती है। तो सबसे पहले आपको अगर जेड दिया गया है, लास्ट इलेक्ट्रॉन P Block में जा रहा है, आपने ये चीज कंफर्म कर ली। आपने सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने का काम किया और जब आपने इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख लिया तो आपने ये कंफर्म कर लिया कि जो लास्ट इलेक्ट्रॉन है वो P Block में जा रहा है। तो जब आपको ये कंफर्म हो गया कि यार लास्ट इलेक्ट्रॉन P Block में जा रहा है, मजा आ गया, तो अच्छी बात है ना फिर तो। फिर एन का मान थ्री जो है वो एकदम जस्टिफाइड है, अपन ये कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं। अब यहां पर जब आवर्त को आपने ढूंढ लिया है तो वर्ग को कैसे ढूंढेंगे, समझ सकते हो। वर्ग को ढूंढने का काम भी बेहद आसानी से हो जाएगा। आपको एस के इलेक्ट्रॉन, बाह्यतम कोश में एस में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दो इलेक्ट्रॉन हैं, प्लस पी के इलेक्ट्रॉन, पी में बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, सिक्स, दिख रहा है ना, और साथ में दस, दस तो आपको लेना ही लेना है चाहे कुछ भी हो जाए, दस तो आपको लेना ही लेना है चाहे कुछ भी हो जाए। अब इन तीनों को जोड़ोगे तो यह आता है अठारहवां वर्ग, मतलब आवर्त तीन है और वर्ग अट्ठारह है। जरा ढूंढते हैं वहां पे हमको अट्ठारह मिलता है क्या।
आवर्त तीन वर्ग अट्ठारह, ये रहा आर्गन नंबर एटीन, खत्म हो गया, बस that's it. और क्या चाहिए? निकालने के बाद पीरियोडिक टेबल देखनी पड़ रही है, देखनी इसलिए पड़ रही है क्योंकि मैं आपको केवल ये कंफर्म करा रहा हूं कि जो प्रोसेस हम कर रहे हैं उस प्रोसेस का रिजल्ट आ रहा है। आप में विश्वास, आपके आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए, मेरे आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए नहीं, आपके आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए हम ये चेक कर रहे हैं कि जो आंसर हम लिख रहे हैं वो आंसर सही है क्या। ये बोर्ड थोड़ा सा टेढ़ा है क्या? बोर्ड हल्का सा टेढ़ा फील हो रहा है ना, चलो इसको ठीक करवा लेंगे। ओके बताइए बॉस, ठीक है यहाँ तक आगे बढ़ सकते हैं। अब हम जो ट्रिक आपको बताने जा रहे हैं उस ट्रिक को थोड़ा सा गौर करके समझिएगा। आई आई होप क्लियर है। एक एग्जाम्पल यहाँ हो गया और एक हमने एग्जाम्पल यहाँ कर लिया। दो एग्जाम्पल के बाद क्लियर हो जाता है जनरली कॉन्सेप्ट। और ये तो जीके था, ठीक है। ओके, अब एक कैप्सूल दे रहा हूं अच्छा सा, आशीष का कैप्सूल याद रखना, भूलना मत। 113 से 118 के लिए आपको डायरेक्ट बता रहा हूं, 113 से 118 पहली बात 100% कंफर्म है P Block के सदस्य हैं, दिमाग लगाना ही नहीं है। एग्जाम में अगर 113 से 118 तक कोई भी तत्व आता है तो समझ जाना कि वो P Block का ही सदस्य है और सर ने इसके लिए हमें एक स्पेशल ट्रिक जो है वो बता रखी है। अब वो ट्रिक कौन सी है जरा सुनो। अगर आपके पास कोई भी बंदा 113 से 118 के बीच का आता है तो याद रखिएगा कि उसका आवर्त सात होगा। मैं बहुत सारे ट्रिक्स, बहुत सारे कंसेप्ट्स P Block में आपको कराता हुआ चलूंगा। आपको सारे कॉन्सेप्ट्स कमेंट सेक्शन में लिख करके याद कर लेने हैं। जब आपको नोट्स मिलेंगे उन नोट्स के अंदर ये सब कुछ अच्छे से लिखा होगा। और आपको जो हमने आपकी एप्लीकेशन के ऊपर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के हैंड रिटन नोट्स दिए हैं उसमें एक शॉर्ट नोट्स भी हैं और फुल नोट्स भी हैं, दोनों हैं उसके अंदर, जैसा आप चाहो ऐसे इसमें मिलेंगे आपको। तो आवर्त हंड्रेड परसेंट सात होगा, लिख लो कमेंट सेक्शन में। और जो वर्ग होगा, वर्ग होगा वो होगा आखिरी की, आखिरी के दो अंक। ये बहुत बड़ी बात है। आखिरी के दो अंक जो है वो आपके वर्ग है, वो आपके ग्रुप है, उस ग्रुप का मेंबर होगा वो। और पीरियड सेवन ही होगा हमेशा, ठीक है। अब बोलो सर, करा के दिखाओ जल्दी से, ठीक है, चेक करते हैं। जैसे मान लो वन वन थ्री है, तो आवर्त और वर्ग जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताते चलना, ठीक है। 113 कहाँ तक चलेगा? 118 तक ये काम करता है। वैसे 118 तक भी कैसे काम कर सकता है? 118 तक भी नहीं, ये 117 तक ही काम करेगा, है ना। ये प्रॉपरली काम करेगा 117 तक, ठीक है। ये प्रॉपरली 117 तक ही काम करेगा, 118 पे भी नहीं कर पाएगा। वैसे कर भी सकता है, हाँ कर लेगा, कर लेगा, चेक कर लेते हैं अभी, अभी चेक कर लेंगे, ठीक है। 115, 116, 117, 118, क्या बताया था आपको मैंने? ये सारे कर जाएगा। ये सारे जो बंदे हैं इन सब के लिए याद रख लो आवर्त 7 है, ये सेवेंथ आवर्त में आते हैं सारे के सारे। वर्ग चेक कर लेते हैं। वर्ग चेक करने का तरीका है लास्ट की दो डिजिट 13, 14, 15, 16, 17, 18, खत्म। चेक करना चाहते हो ना, करो चेक। सातवां आवर्त ये रहा, सातवां आवर्त ये रहा। सातवें आवर्त में कहां शुरू कर रहे हैं अपन? 113 से। 113 कौन से वर्ग में है? 13वें में है। 114 चौदहवें वर्ग में, 15वां, 16वां, 17वां, 18वां, खत्म। तो 113 से लेकर के 113 से लेकर के 113 से लेकर के 118 तक तो आपको लोड लेने की जरूरत ही नहीं है, उसमें इनडायरेक्ट ट्रिक्स के दम पे आपका काम चल जाएगा। और एक बच्चा सवाल कर रहा है ऑर्गेनिक Chemistry में ट्रिक्स से पढ़ाओगे क्या? ऑर्गेनिक Chemistry में पढ़ाता ही ट्रिक्स से हूँ, ऑर्गेनिक Chemistry में पढ़ाता ही ट्रिक्स से हूँ, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। बढ़िया है, आसान है, आसान है, ठीक है। अब हेडिंग लगाओ ऑक्सीकरण अवस्था। अब इसको डिस्कस करते हैं, ऑक्सीडेशन नंबर इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हेडिंग लगाओ। यहां तक मजा आ गया, यहां तक मक्खन है, किसी को समस्या तो नहीं है, ठीक है। एक बात याद रखना, Oxidation number ashish singh lectures, आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं। आपके पास एक लेक्चर आएगा, ये वाला 11th class का लेक्चर आएगा, ये रेडॉक्स रिएक्शन वाला लेक्चर है। इसकी playlist देख लेना आप, ठीक है, लास्ट ईयर वाली, उसमें ऑक्सीडेशन नंबर को बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ाया हुआ है। अब क्योंकि हम लोगों ने यहाँ काफ़ी कुछ डिटेल में डिस्कशन कर रखा है, इसलिए अगर किसी बच्चे को P Block पढ़ने के लिए रेडॉक्स रिएक्शन की जरूरत पड़ रही है तो वो उस लेक्चर को देख के अपनी प्रिपरेशन कर सकता है। यहाँ हम सीधी सीधी मोटी मोटी बात करेंगे। देखो, हम बात कर रहे हैं वर्ग 15 की, हम बात कर रहे हैं वर्ग 16 की, और हम बात कर रहे हैं वर्ग 17 की। वर्ग 18 की बात हम अलग से करेंगे क्योंकि वर्ग 18 जो है वो आदर्श गैसें हैं, वो किसी से रिएक्शन करती नहीं है, है ना, तो उनसे उनके बारे में अभी बात करने का कोई मतलब नहीं है। और जो आपका वर्ग 13 और 14 है वो आपके कोर्स में है नहीं, सही है। तो इस रीजन से जो है अभी हम जो है इस टॉपिक पे बात नहीं करेंगे। हमारा जो पॉइंट ऑफ डिस्कशन रहेगा वो तीन वर्ग के अराउंड आज घूमेगा, एक 15 है, एक 16, एक 17 है। पंद्रहवें वर्ग का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बकनॉफ नी आपको याद होगा, तो बकनॉफ नी के हिसाब से यहाँ एन आता है, यहाँ ओ आता है, बकनॉफ, और यहाँ पे एफ आता है। इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपको अच्छे से याद होंगे, अगर याद नहीं है तो hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen number 7 पे आता है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है one S two, two S two, two P three. बाह्यतम कोश में 5 इलेक्ट्रॉन, इसका होता है one S two, two S two, two P four, बाह्यतम कोश में 6 इलेक्ट्रॉन, इसका होता है one S two, two S two और टू पी फाइव, बाह्यतम कोश में 7 इलेक्ट्रॉन। अब हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो हम देख रहे हैं इनकी सामान्य ऑक्सीकरण अवस्थाएं। ये वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए अभी पूरा फोकस यहां रखना। सामान्य ऑक्सीकरण अवस्थाएं कौन-कौन सी हो सकती हैं, सामान्य ऑक्सीकरण अवस्थाएं कौन-कौन सी इनमें संभव है, हम इसके बारे में डिस्कशन करने जा रहे हैं। सामान्य ऑक्सीकरण अवस्थाओं की बात करते हैं ना, तो हम ये देखते हैं, देखो समझो, या तो ये हो सकता है कि ये बंदा अपने बाह्यतम कोश के 3 इलेक्ट्रॉन निकाल दे, क्योंकि दो तरीके होते हैं, या तो बाह्यतम कोश को पूरी तरह से भर लो ताकि सब कुछ ठीक रहे, या बाह्यतम कोश को पूरी तरह से हटा दो ताकि सब कुछ ठीक रहे, है ना। तो सामान्य इलेक्ट्रॉनिक, सामान्य ऑक्सीकरण अवस्थाओं के बारे में हम विचार करने की कोशिश करते हैं कि ये कौन-कौन सी सामान्य ऑक्सीकरण अवस्थाएं दिखाते हैं। इससे पहले हम अगर पॉजिटिव ऑक्सीकरण अवस्थाओं के बारे में सोचें, इसको बाद में डिस्कस करेंगे। अगर हम पॉजिटिव ऑक्सीकरण अवस्थाओं के बारे में सोचें, केवल पॉजिटिव, तो क्या हो सकता है, ये एन है, ये 3 इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल देगा, तो इसकी एक ऑक्सीकरण अवस्था हो सकती है प्लस थ्री।
अगर ये एस के भी इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल दे, देखो पी के इलेक्ट्रॉन बाहर निकालेगा तो प्लस तीन, साथ साथ एस के भी निकाल दे तो इसका पूरा बाह्यतम कोश खाली हो जाएगा और उस केस में ये शो करेगा प्लस का पांच। तो यहां पर दो शो कर सकता है, एक प्लस थ्री और एक प्लस फाइव। इसी प्रकार से देखो बेटा यहां कौन कौन से दो पॉजिटिव में शो करने के चांस बन रहे हैं, सोचो। ये चार बाहर निकाल दे तो प्लस का फोर, और ये चार और ये दो भी बाहर निकाल दे तो प्लस का सिक्स। तो पॉजिटिव पॉजिटिव में ये ऑप्शन है हमारे पास। तीसरा यहां पर अगर ये बाहर निकालता है और ये देखते हैं अपन तो प्लस का पांच हो सकता है, प्लस का पांच हो सकता है, और जो आपका प्लस का दो भी हो सकता है, सॉरी प्लस का सात भी हो सकता है। ये स्थिति है। तो अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था जो ये शो कर सकता है कितनी है? प्लस में पांच, प्लस में कितनी है छह, प्लस में कितनी है सात। कैसे? बाह्यतम कोश के सारे इलेक्ट्रॉन निकाल दे, प्लस में पांच आ सकती है। बाह्यतम कोश के सारे इलेक्ट्रॉन निकाल दे, प्लस की छह आ सकती है। बाह्यतम कोश के सारे इलेक्ट्रॉन निकाल दे, प्लस का सात आ सकता है। सही है। ये तो आया इलेक्ट्रॉन निकालने के हिसाब से देखा अपन ने। अब देखते हैं इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने के हिसाब से इसकी भूख कितनी है। भूख देखते हैं इसकी। भाई टू पी में तीन इलेक्ट्रॉन हैं, तीन और आ सकते हैं। तो इसका मतलब अगर ये अपनी भूख मिटाना चाहे, अगर ये चाहे कि मैं अपनी भूख मिटा लूं, मैं इलेक्ट्रॉन ग्रहण करूं, दान ना करूं, ग्रहण करूं, दान ना करूं, ग्रहण करूं, तो ये तीन इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा ग्रहण कर सकता है और शो कर सकता है माइनस का तीन। अगर ग्रहण करने की बात हो तो अपने पी में अधिकतम छह आ सकते हैं, इसमें चार हैं, तो ग्रहण करने के लिए कितने अधिकतम ग्रहण कर सकता है? दो, माइनस का दो। कितने अधिकतम जो है ग्रहण कर सकता है ये? माइनस का एक, एक ही ग्रहण करेगा। तो अगर अपन देखें तो ये प्लस फाइव में मैक्सिमम जा सकता है और मिनिमम में देखें तो माइनस थ्री में मिनिमम जा सकता है। कंसेप्ट के अकॉर्डिंग समझा। मैक्सिमम देखें तो ये प्लस सिक्स में जा सकता है सारे इलेक्ट्रॉन निकाल करके, और अगर ग्रहण करने की बात करें तो ग्रहण करने के लिए पी को भरना चाहेगा और पी को भरने के लिए दो इलेक्ट्रॉन और चाहिए इसको, तो इस हिसाब से मिनिमम में ये इतना जा सकता है, इससे ज़्यादा नहीं जा सकता। मैक्सिमम में ये पी बी और एस दोनों फ्री कर सकता है, तो मैक्सिमम में ये इतना जा सकता है और मिनिमम में इतना ही जा सकता है। अब इसके बीच में कुछ भी हो सकता है, बट माइनस तीन से प्लस पांच तक ये कुछ भी शो कर सकता है। अब कौन कौन से शो करेगा वो तो अपन चेक करेंगे, बस माइनस तीन से प्लस पांच के बीच में ये कुछ भी शो कर सकता है। तो फिफ्टींथ वर्ग के जो सदस्य हैं वो माइनस तीन से प्लस पांच के बीच में कुछ भी शो करते हैं, ठीक है। इधर वर्ग सोलह के सदस्य माइनस दो से माइनस छह तक कुछ भी शो कर सकते हैं, माइनस छह से माइनस दो से प्लस छह तक ये इनकी रेंज है। ये माइनस वन से प्लस सात तक कुछ भी शो कर सकते हैं। कौन से करेंगे कौन से नहीं करेंगे वो देखेंगे अभी अपन। बोले तो इजी, बिल्कुल सही। इसको निकालने का भी एक तरीका है सिंपल सा। अधिकतम ऑक्सीकरण संख्या के लिए एक फॉर्मूला है, अधिकतम ऑक्सीकरण संख्या बराबर होता है प्लस का एन, जहां एन है बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉनों की संख्या। अब आप खुद लगाओ दिमाग, समझ में आ जाएगा। इसके बाह्यतम कोश कौन सा है? Two S two two P three. इसका बाह्यतम कोश कौन सा है? Two S two two P four. इसका बाह्यतम कोश कौन सा है? Two S two two P five. तो इसके बाह्यतम कोश में अधिकतम इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन कितने हैं? तीन दो पांच। तो अधिकतम ऑक्सीकरण संख्या भी वही है पांच, समझ रहे हो। इसके बाह्यतम कोश में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है? मतलब अधिकतम क्या, इलेक्ट्रॉन कितने हैं बाह्यतम कोश में? चार और दो छह, तो अधिकतम ऑक्सीकरण संख्या भी कितनी है? छह। इसके बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन है? पांच और दो सात, तो अधिकतम ऑक्सीकरण संख्या भी कितनी है? सात। तो एन का जो मान है प्लस में अगर आप लेते हो तो वो आपको अधिकतम ऑक्सीकरण संख्या देता है, मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर। और अगर आपको मिनिमम ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है तो उसका भी एक फॉर्मूला है, एन माइनस एट। ये जो ऊपर से एन का मान है वो यहाँ पे रख दो, एन माइनस एट। तो एन का मान कितना था हमारे इसके लिए, एन का मान कितना है? तीन और दो पांच, तो प्लस का पांच, ये होगी अधिकतम ऑक्सीकरण संख्या। और एन माइनस एट कर लीजिए, पांच माइनस आठ माइनस का तीन, ये होगी न्यूनतम ऑक्सीकरण संख्या। इसके लिए एन का मान कितना है? इसके लिए एन का मान है बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन है? छह इलेक्ट्रॉन है, तो प्लस का छह होगा अधिकतम ऑक्सीकरण संख्या। और एन माइनस एट कर लीजिए, सिक्स माइनस एट माइनस का टू, ये होगा न्यूनतम ऑक्सीकरण संख्या। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं, n is equal to seven. इसके लिए एन का मान सेवन है। एन का मान सेवन होने का मतलब ये है कि इसके बाह्यतम कोश में सात इलेक्ट्रॉन है, तो क्योंकि इसके बाह्यतम कोश में सेवन इलेक्ट्रॉन्स हैं तो इसके लिए एन का जो मैक्सिमम वैल्यू होगी वो सेवन होगी और जो मिनिमम होगी वो n minus eight, seven minus eight is equal to minus का वन होगी, तो न्यूनतम जो है माइनस वन, और ये ऐसे है। डन है बेटा, कोई बहुत बड़ी बात थोड़ी है। अधिकतम ऑक्सीकरण संख्या ये हो गई, और न्यूनतम भी बता देता हूं मैं आपको, या न्यूनतम लिख रहा हूं, ठीक है।
न्यूनतम ऑक्सीकरण संख्या जो ये शो कर सकते हैं ना, वो हम आपको लिखते हैं एन माइनस एट, और दोनों ही केस में एन का मान वही है जो आप समझ रहे हो, दोनों ही केस में एन का मान जो है वही है। ठीक, पड़ गया पल्ले, कोई दिक्कत? बढ़े आगे, चलो अब पंद्रहवें वर्ग को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं, जो आपकी नाइट्रोजन फैमिली है, इसके बारे में बात करेंगे। इसकी ऑक्सीकरण अवस्था के ऊपर जरा बात करते हैं। अभी हम कॉमन बात करें, फिर एक एक वर्ग को पकड़ेंगे। इसकी ऑक्सीकरण अवस्था की बात करते हैं। अब अच्छे से करेंगे डिस्कशन, ठीक है, प्यार से करेंगे डिस्कशन, समझना थोड़ा सा मेरी बात को। ये कौन कौन सी ऑक्सीकरण अवस्थाएं प्रदर्शित करते हैं उसके बारे में बात करेंगे। देखो अभी अभी हमने ये सीखा कि ये माइनस के तीन से प्लस के पांच तक कुछ भी शो कर सकते हैं। तो यहां पर जो ऑक्सीकरण अवस्थाएं संभव है, एक होता है क्या क्या पॉसिबल है, क्या क्या संभव है। तो पंद्रहवें वर्ग के लिए, पंद्रहवें वर्ग के लिए जो ऑक्सीकरण अवस्थाएं संभव है वो मैं आपको बताना चाहूंगा कौन कौन सी संभव है। माइनस तीन से प्लस पांच तक कुछ भी संभव है, पर जो सामान्य है उनके बारे में बात करेंगे। भाई संभव तो ये भी है कि हम लोग इतनी पढ़ाई कर लें, इतनी पढ़ाई कर लें, इतनी पढ़ाई कर लें, इतनी पढ़ाई कर लें कि आईआईटी में नंबर वन आ जाए, बोर्ड में स्टेट टॉपर बन जाए। संभव तो ये भी है, पर सामान्य क्या है? सामान्य इस बात पर डिपेंड करता है कि आप करते क्या हो, कितने घंटे पढ़ रहे हो, उसके आधार पर सामान्य होता है। तो संभव तो इसके लिए है कि माइनस तीन के तीन से प्लस पांच तक जा सकता है, बट अभी इसकी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को देख के हमें समझ में आएगा कि इसमें से अब माइनस तीन से प्लस प्लस पांच का मतलब पता है आपको क्या है? माइनस के तीन से प्लस पांच का मतलब है माइनस का तीन हो सकता है, माइनस का दो हो सकता है, माइनस का एक हो सकता है, जीरो हो सकता है, प्लस का वन, प्लस का टू, प्लस का थ्री, प्लस का फोर, प्लस का फाइव, कुछ भी हो सकता है। ये सब ऑप्शंस हैं, ये सब हो सकता है। बट अभी हम देखेंगे कि इसकी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर हम सोचेंगे कि इसके लिए क्या बेस्ट होगा। अगर आप दिन के दस घंटे पढ़ रहे हो तो मुझे लगेगा हाँ यार बच्चा जेईई में सेलेक्ट हो सकता है। दिन के पांच घंटे पढ़ रहे हो, मैं कहूँगा यार बोर्ड में अच्छा कर लेगा। दिन के दो घंटे पढ़ रहा है, मैं कहूँगा एवरेज स्टूडेंट है, बना लेगा सिक्सटी परसेंट। मैं कहूँगा पढ़ ही नहीं रहा है, फेल होगा, सिंपल है। तो बिल्कुल वैसे ही इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास चेक करें तो इनका होता है N S two N P three. Simple भाषा में देखें तो सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इनका होता है N S two N P three.
अब इसके हिसाब से जज करूं तो इसके पास जो ऑप्शन है वो मैं बताता हूं ये क्या क्या करता है। एक काम NP3 तीन इलेक्ट्रॉन को निकालना, ये इसके लिए आसान है। NP3 जो P के तीन इलेक्ट्रॉन है, उस P के तीन इलेक्ट्रॉनों को निकालना इसके लिए आसान है, निकाल सकता है, ठीक है। तो एक तो प्लस थ्री जो है वो ये बना सकता है, प्लस थ्री आराम से कर सकता है, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। या फिर देखो, अब ऐसा तो करेगा नहीं वो कि एक इलेक्ट्रॉन निकाले, दिक्कत होगी उसको, एक इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन निकालने से कुछ होगा नहीं, तो या तो वो पूरे पी को ही गायब कर दे, सामान्य करने को ये सब कुछ कर सकता है, सामान्य की बात कर रहा हूं मैं, वो कोशिश ये करेगा कि मेरा पूरा पी गायब हो जाए, तो जब पी में से तीन इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो प्लस का थ्री आएगा। या फिर वो कोशिश करेगा कि पी भी गायब हो जाए और एस भी गायब हो जाए, पूरा ही बाह्यतम कोश का सपाचट हो जाए, पूरा ही साफ। तो जब तीन ये निकलेंगे और दो ये निकलेंगे तो दूसरी सामान्य जो निकलेगी वो निकलेगी पांच। या फिर वो चाहेगा कि इस पी को भर लूं, पी को भरने के लिए एक इलेक्ट्रॉन लेना, दो इलेक्ट्रॉन लेने में मजा नहीं आएगा, वो चाहेगा कि पी भरे तो पूरा का पूरा भरे, तो पी पूरा भरने के लिए उसको तीन इलेक्ट्रॉन और चाहिए, क्योंकि पी में छह होते हैं, तीन है, तो तीन इलेक्ट्रॉन और लेगा तो माइनस का थ्री जो है वो शो कर सकता है। तो इस हिसाब से इस ग्रुप की सामान्य ऑक्सीकरण अवस्था निकल के आती है माइनस थ्री, प्लस थ्री और प्लस का पांच। बताओ बॉस, देखो वापस से एक बार समझते हैं। ऑक्सीकरण अवस्था को समझने का तरीका होता है कि वो क्या-क्या कर सकता है, बस इसके बारे में सोच लो, ऑक्सीकरण अवस्था समझ में आ जाती है। इसके पास ऑप्शन है, अब देखो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने का ऑप्शन बताओ, तीन इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर सकता है। मैं आपको चलो ऐसे बताता हूं ये क्या-क्या कर सकता है। एक कुछ भी नहीं करे, जीरो। एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करे माइनस वन, दो ग्रहण करे माइनस टू, तीन ग्रहण करे माइनस थ्री। उसके बाद तो कर नहीं सकता क्योंकि एनपी पूरी तरह से भर जाएगा। ठीक है साहब, दान करना शुरू करते हैं। एक इलेक्ट्रॉन निकाल दे प्लस वन, दो निकाल दे प्लस टू, तीन निकाल दे प्लस थ्री, चार निकाल दे प्लस फोर, एक और निकाल दे प्लस फाइव, साफ। अब इसके बाद क्या कर सकता है? तो ऑप्शन में जाओगे ना कि वो क्या क्या कर सकता है, तो ये सब कर सकता है। अब ये सोचते हैं कि वो क्या करना पसंद करेगा। वो ये नहीं चाहेगा कि एक आए दो आए, वो चाहेगा कि आए तो तीन आए ताकि पूरा पी भर जाए, तो माइनस थ्री में उसको खुशी मिलेगी। जब देने की बारी आएगी तो एक देना पसंद नहीं करेगा, वो ये चाहेगा कि पूरा एनपी खाली हो जाए प्लस का तीन, या पूरा N S two N P three खाली हो जाए प्लस का फाइव। तो सामान्य का मतलब होता है जो उसे पसंद है करना, ऐसे जनरली। हाँ आकाश सही कह रहे हो, जनरली ये शो करेगा, जनरली ये शो करेगा।
हो गया। ऐसे अलग अलग ग्रुप के अंदर आपको अलग अलग प्रकार के ऑक्सीकरण अवस्थाएं दिखाई देती हैं, उसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। यहां तक समझ में आ गया होगा तो बताओ, फिर आगे बढ़ते हैं। सामान्य ऑक्सीकरण अवस्थाओं का थोड़ा बहुत ट्रेंड समझ में आया आपको, कैसे क्या होता है बेटा? आगे बढ़ सकते हैं अपन, ठीक है। तो अब इस ऑक्सीकरण अवस्था के बारे में और बात करेंगे अपन अच्छे से। ये मैंने थोड़ा सा इसलिए समझा दिया आपको क्योंकि मैं जनरल समझा रहा था सबकी, इसकी, इसकी और इसकी, तीनों की जनरल मैंने आपको समझा दी। फिर थोड़ा सा ग्रुप 15 को लेकर के मैं स्पेसिफिक भी हो गया और ग्रुप 15 की बात भी मैंने कर ली। वैसे करनी नहीं चाहिए थी कायदे से, हमें ग्रुप, ग्रुप 15 जब स्टार्ट करना चाहिए तब ऐसा करना चाहिए, बट मैंने कर दिया, उसमें कोई बुरा मानने वाली बात नहीं है। अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम ग्रुप 15 को जो है बहुत अच्छे से स्टार्ट कर लेते हैं। अब आप हेडिंग लगा सकते हो वर्ग 15। अब हम ग्रुप 15 को स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि अभी तक हम लोगों ने ठीक ठाक डिस्कशन कर लिया, P Block में तत्वों को ढूंढना देख लिया, सारे के सारे तत्व ढूंढना आ गया हमारे को। फिर हमने ऑक्सीकरण अवस्था को हल्का फुल्का डिस्कशन कर लिया। अब हम लोग P Block के 15वें वर्ग को स्टार्ट कर रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। सभी का बहुत बहुत स्वागत है कक्षा में फिर से एक बार। और अब हम ग्रुप 15 को स्टार्ट करने जा रहे हैं। शुरू करें। ग्रुप 15 को लेकर के सबसे पहली बात याद रखिएगा कि इनकी जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है। सबसे पहला पॉइंट, इनका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास याद रखिएगा। इनका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है N S two N P three. अभी अभी आपने सीखा। इनको हम नाइट्रोजन फैमिली के नाम से भी जानते हैं, नाइट्रोजन फैमिली के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं इनको हम? नाइट्रोजन फैमिली के नाम से जानते हैं। अब आपको ये तो याद ही होगा, न्यूजीलैंड, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया सब बिके। न्यूजीलैंड, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया सब बिके। Nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth. Nitrogen, फॉस्फोरस। अब सब लोग कमेंट सेक्शन में एक्टिव होकर लिखना शुरू कर दो, फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी, इंग्लिश में ऐसा होता है एंटीमनी, बिस्मिथ, ठीक है, ये सारे बंदे हैं। शुरू करें। अब आपके दिमाग में एक चीज आ रही होगी ना कि सर अभी कुछ कमी लग रही है, अभी हमें ये तो पता ही नहीं है कि इसका परमाणु क्रमांक कितना है, इसका परमाणु क्रमांक कितना है, इन भाई साहब का परमाणु क्रमांक कितना है, इन भाई साहब का परमाणु क्रमांक कितना है, और इनके नीचे जो भाई साहब आते होंगे उनका परमाणु क्रमांक कितना है। तो अब समय आ गया है कि मैं आपको एक मैजिक नंबर सिखाऊं। तो अब हेडिंग लिखिए, इसकी साइड में लिख सकते हैं आप एक मैजिक नंबर। ये मैजिक नंबर मैं आपको याद करा दूं, आठ अट्ठारह अट्ठारह बत्तीस बत्तीस, लिखो मैजिक नंबर। इनका यूज कैसे करते हैं मैं आपको सिखाऊंगा अभी। सबसे पहले लिख लो जादुई संख्याएं अर्थात magic number. Hydrogen helium, hydrogen helium lithium beryllium boron carbon nitrogen. Nitrogen का नंबर सात होता है। अगर परमाणु क्रमांक की बात करें तो नाइट्रोजन का नंबर कितना होता है, सात होता है, ये सबको पता है क्योंकि हमने स्टार्टिंग का तो अच्छे से याद किया हुआ होता है। हमें इसका नहीं पता, इसका नहीं पता, इसका नहीं पता, इसका नहीं पता, मैजिक नंबर से निकालेंगे। कैसे? सबसे पहला मैजिक नंबर क्या है, आठ। अगर आपको नाइट्रोजन से फास्फोरस तक जाना है तो प्लस एट कर दीजिए। अगर सात में आठ जोड़ते हैं तो पंद्रह आता है, फास्फोरस का परमाणु क्रमांक पंद्रह होता है। ऐसे अब पंद्रह में कितना जोड़ेंगे कि आर्सेनिक का आ जाएगा। अगला मैजिक नंबर क्या है, अट्ठारह। तो पंद्रह में अट्ठारह जोड़ेंगे, इस पंद्रह में अट्ठारह जोड़ेंगे अगला मैजिक नंबर, तो आर्सेनिक का परमाणु क्रमांक निकल करके आ जाएगा तैंतीस। आर्सेनिक का परमाणु क्रमांक निकल के आ जाएगा तैंतीस। आर्सेनिक के अंदर अगला मैजिक नंबर जोड़ेंगे अट्ठारह वापस से, तो निकल के आ जाएगा एंटीमनी का, एंटीमनी का परमाणु क्रमांक बोले तो इक्यावन।
एंटीमनी में जोड़ेंगे अगला मैजिक नंबर 32, अगला मैजिक नंबर 32 है तो इसमें जोड़ेंगे अगला मैजिक नंबर 32, इसमें जोड़ेंगे अगला मैजिक नंबर 32, तो निकल के आएगा बिस्मिथ का परमाणु क्रमांक 83। और इसमें अगला मैजिक नंबर जोड़ेंगे वापस से 32, तो इसके नीचे वाले भाई साहब का निकल के आएगा। इसमें फिर से जोड़ेंगे 32, तो इनके नीचे वाले भाई साहब का निकल के आएगा 115। और इनका जो नाम है वो लिखने का एक तरीका होता है जो मैंने आपको लास्ट ईयर सिखाया था, नहीं आता तो कोई बात नहीं, अभी लोड मत लो। तो सबसे पहले बताइए कि आपको नाइट्रोजन फैमिली में जो बिस्मिथ तक है आपके मेन काम का, बिस्मिथ तक हर एक बंदे का परमाणु क्रमांक निकालना आ जाएगा। Z आप किसी का भी निकाल पाएंगे क्योंकि Z की जरूरत पड़ सकती है हमें हमारे टॉपिक्स के अंदर आने वाले समय में। तो Z निकालने में किसी को कोई दिक्कत, किसी भी प्रकार की कोई समस्या, कुछ दिल में चल रहा हो तो बता दीजिए, नहीं है, ठीक है। अब ये जान लीजिए कि नाइट्रोजन और फास्फोरस अधातुएं होती हैं, नॉन मेटल। ये दोनों अधातुएं हैं, नाइट्रोजन और फास्फोरस क्या अधातु हैं। आर्सेनिक और एंटीमनी जो है वो मेटलॉइड है, उपधातु है। धातु अधातु दोनों के बीच का है ना, मेटलॉइड। और जो बिस्मिथ है वो टिपिकल धातु है, टिपिकल मेटल है। टिपिकल मेटल का मतलब होता है मेटल है बट एक तरह से कन्वर्टेड मेटल, ऐसा आप मान सकते हो। बाकी टिपिकल शब्द का मतलब जब बिस्मिथ पढ़ेंगे तो आपको और अच्छा समझ में आएगा। अभी हमें एक बड़ा सा क्वेश्चन मार्क बनाना है कि ऐसा क्यों है कि ये दोनों तो अधातु हैं, ये और ये बीच के हैं और ये आपका धातु है, ऐसा क्यों, वाई? एक क्वेश्चन मार्क बनाना है और उस क्वेश्चन मार्क को आंसर करना है। P Block को पढ़ने का तरीका क्या बात है, सब लोग कमेंट में एक्टिव हैं। P Block को पढ़ने का तरीका क्या होना चाहिए मैं आपको बताता हूं। जब भी आप P Block पढ़ रहे हो, P Block पढ़ने का एक सिस्टमेटिक तरीका सबको पता होना चाहिए कि P Block में बहुत सारे फैक्ट होते हैं, और काफी सारे फैक्ट्स का ना अच्छा सा रीजन भी होता है। जैसे ये फैक्ट है कि ये धातु है, फिर अधातु, उपधातु है, फिर आपकी धातु है, ये एक फैक्ट है। अब इस फैक्ट का क्वेश्चन मार्क जब हम लगाएंगे तो उससे निकल के आएगा एक रीजन कि ऐसा क्या होता है ऊपर से नीचे जाने पर कि ऐसा ट्रेंड हमें देखने को मिल रहा है, और वही रीजन पे जब क्वेश्चन बनते हैं तो एग्जाम में आता है। समझे? एक बात बताओ, हो क्या रहा है? ऊपर से नीचे जा रहे हैं, क्या हो रहा है समझ रहे हो? बहुत मजा आता है Chemistry पढ़ने में अगर हम Chemistry को समझने की कोशिश करें। जब आप ऊपर से नीचे जा रहे हो तो अधात्विक प्रकृति से, अधातु होने की प्रवृत्ति से आप धातु होने की प्रवृत्ति की तरफ शिफ्ट हो रहे हो। सही कह रहा हूं ना मैं? भाई ऊपर है अधातु, बीच में है उपधातु, नीचे है धातु। मतलब ऊपर से नीचे आ रहे हैं तो धातु बनने की प्रवृत्ति बढ़ रही है, मतलब ऊपर से नीचे आने पर धात्विक गुण बढ़ रहा है। धात्विक गुण क्या होता है? धातुएं कौन होती हैं? धातुएं वो होती हैं जो इलेक्ट्रॉन का दान करती हैं। सोडियम धातु है, इलेक्ट्रॉन का दान करती है। एल्यूमिनियम धातु है, इलेक्ट्रॉन का दान करके Al+3 बनाती है। लोहा Fe धातु है, Fe2+ बनाता है। अर्थात धात्विक गुण बढ़ रहा है ऊपर से नीचे आने पर। समझे बच्चों? अब धात्विक गुण बढ़ने का मतलब अगर मैं दूसरी भाषा में लिखना चाहूं तो इलेक्ट्रॉन देने की प्रवृत्ति बढ़ रही है। क्या ये सही है? हाँ बिल्कुल सही है यार। धात्विक गुण का मतलब इंग्लिश में होता है मेटेलिक प्रॉपर्टी। मेटेलिक प्रॉपर्टी का मतलब ये होता है कि वो इलेक्ट्रॉन देना चाहता है, लेना नहीं चाहता। तो ऊपर से नीचे आने पे इलेक्ट्रॉन देने की इच्छा बढ़ रही है, इसलिए बिस्मिथ नीचे आते आते क्या बन गया? मेटल बन गया। अब अपन एक काम करते हैं, जरा ये सोचते हैं कि ऐसा हुआ क्यों। अब इसके लिए लेक्चर नंबर वन जो P Block का मैंने पढ़ाया था उसको याद करो। ऊपर से नीचे आने पे और कौन-कौन से कांड होते हैं जरा वो चेक कर लेते हैं। ऊपर से नीचे आने पर सबसे बड़ा कांड ये होता है कि कोश बढ़ता है। ऊपर से नीचे आने पर सबसे बड़ा कांड क्या होता है? कोश बढ़ता है। कोश बढ़ता है तो उससे आकार बढ़ता है। आकार बढ़ता है तो क्या होता है? जैफ कम होता है। भाई साहब मजा ही आ गया। यही तो चक्कर है, यही तो सबसे बड़ा चक्कर है।
ऊपर से नीचे जाने पे जैफ कम हो रहा है, क्योंकि आकार आपके बंदे का बढ़ता जा रहा है। तो जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे आ रहे हो बंदे का आकार बढ़ रहा है, मतलब बाह्यतम कोश के ऊपर उसके इलेक्ट्रॉनों पर जो नाभिक का प्रभाव है वो कम हो रहा है, जैफ कम हो रहा है, इसीलिए इसीलिए वो इलेक्ट्रॉन दे पा रहा है। भाई पहले आकार छोटा है तो इलेक्ट्रॉन दे नहीं सकता, तब भयंकर जैफ है, निकालोगे कैसे? जब आकार बढ़ता जा रहा है तो नाभिक का अपने बाह्यतम कोश के ऊपर जो प्रभाव है वो भी कम हो रहा है। अब इलेक्ट्रॉन निकालना पहले की तुलना में आसान है, इलेक्ट्रॉन निकालना आसान है, इलेक्ट्रॉन देगा, इलेक्ट्रॉन देगा इसका मतलब क्या है? धातु जैसा गुण दिखाएगा, इसीलिए ऊपर से नीचे आने पर धात्विक गुण बढ़ता है। क्या बात है, यह है लॉजिक। और इसका उल्टा ऊपर जाने पे होगा, क्योंकि जैसे जैसे आप ऊपर जाओगे वैसे वैसे जैफ कम होने की जगह जैफ बढ़ेगा, वो क्या आकार छोटा हो रहा है, तो इलेक्ट्रॉन देना मुश्किल हो जाएगा। हाँ, लेना आसान हो जाएगा, क्योंकि जैफ छोटा है, खुद का घर संभल रहा है, तो बाहर से इलेक्ट्रॉन लेना पसंद करेगा, और बाहर से इलेक्ट्रॉन लेना पसंद करेगा तो फिर धात्विक गुण ज्यादा देखने को मिलेंगे, इलेक्ट्रॉन लेने वाला गुण ज्यादा देखने को मिलेगा। बताओ, अरे यही है, यही है Chemistry, और कुछ भी नहीं है। जिसने इसको, इस Chemistry को समझ लिया उसके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। यही तो है Chemistry, और है क्या। बढ़िया है बॉस, यहाँ तो समझ में आगे आगे बढ़े। इसके बाद कुछ तगड़ी चीज़ सीखते हैं, ठीक है, और भी तगड़ी चीज़ सीखते हैं कुछ। यहाँ तक हो गया हो तो जल्दी से कमेंट करके बता दो फटाफट, फिर कुछ नया करते हैं। बढ़े आगे, चलो। अब ये ऑक्सीकरण अवस्था इसके बाद में कॉपी कर लेना। अब यहाँ एक तगड़ी चीज़ सीखते हैं। तो सामान्य ऑक्सीकरण अवस्थाएं जो आपके नाइट्रोजन के बंदों की हैं वो ये है। अब हम आपको एक और तगड़ा फैक्ट बताते हैं। नाइट्रोजन न्यूजीलैंड, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया सब बिके। जब हम ऊपर से नीचे जाते हैं ना, तो प्लस फाइव ऑक्सीकरण अवस्था का जो स्थायित्व है, मतलब प्लस फाइव बनाने की जो इच्छा है, वो कम होता जाता है, पता नहीं क्यों, अभी फैक्ट बता रहा हूं। और जो प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था है उसका स्थायित्व बढ़ता है, समझ रहे हो? मतलब फास्फोरस से जाके पूछा कि प्लस थ्री बनाओगे, बोलता है हाँ बनाएंगे, क्यों नहीं बनाएंगे। बोला प्लस फाइव बनाओगे, बोला हाँ बनाएंगे, क्यों नहीं बनाएंगे। ठीक है। बिस्मिथ से जाके पूछा प्लस थ्री बनाओगे, बोले हाँ बनाएंगे। बोले प्लस फाइव बनाओगे, तो बिस्मिथ बोलता है ना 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 ना, प्लस फाइव बनाने में मेरी इच्छा नहीं है। बनाता है, बनाता है, मजबूरी करोगे तो बनाएगा, बाकी इच्छा नहीं है उसकी बनाने की, मना कर देता है। सामान्य स्थितियों में तो मैं नहीं बनाऊंगा, ऐसे तुम फोर्स वोर्स कर रहे हो तो फिर बात अलग है, बाकी मेरी इच्छा नहीं है। एक होता है ना कि अरे सुन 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 मूवी चलेगा, अरे हाँ चलूंगा ना यार, क्यों नहीं चलूंगा, वो वाली बात इसके साथ है। अरे मूवी चलेगा, अरे यार नहीं यार मन नहीं कर रहा, अच्छा नहीं है, अबे चल चल पैसे मैं दूंगा, चलेगा, चल ठीक है चल लेता हूं। मतलब ये है कि ये अपने पैसे लगा के भी पिक्चर जाने को तैयार है, चलो मूवी चल के आते हैं, और इसको हमें पैसा लगा के पिक्चर दिखानी पड़ रही है। अब देखते हैं इसका कारण क्या है। फैक्ट तो ये है कि फास्फोरस जो है वो उच्च, हाँ इसको अगली भाषा में बोल सकते हैं, कुछ और भाषा हो सकती है बोलने की, है ना। तो साइंस में क्या होता है, भाषा ही इंपॉर्टेंट होती है। तो फास्फोरस जो है उच्च ऑक्सीकरण अवस्था के लिए खुश रहता है कि हाँ हाँ शो कर देंगे, डरते क्यों हैं, डरते हैं किसी से नहीं डरते, उच्च ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करेंगे हम, ठीक है, जाओ ऐलान कर दो, फास्फोरस तैयार है। नाइट्रोजन की बात मत करना, उसके बारे में अलग से बात होगी। फास्फोरस तैयार है कि हाँ चलो करेंगे यार, कौन मना कर रहा है। बिस्मिथ कहता है ना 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 हम नहीं करेंगे, हम निम्न ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करना चाहेंगे। अब इसके पीछे का कारण क्या है? यह आ गया फैक्ट। फैक्ट से उत्पन्न हुआ एक क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क में बन गया क्वेश्चन। अब उस क्वेश्चन मार्क का जो आंसर है वो बनेगा रीजन, क्यों ऐसा होता है। पहले तो ये समझ लो कि हो क्या रहा है, फिर अपन ये समझेंगे कि क्यों हो रहा है। अब रीजन में मैं एक लाइन कह के बात खत्म कर सकता हूं, अक्रिय युग्म प्रभाव। अक्रिय युग्म प्रभाव के कारण ऐसा नहीं होता। इनर्ट पेयर इफेक्ट, शॉर्ट में बोले तो आईपीई, इसके कारण ऐसा नहीं होता। अब हमें समझना पड़ेगा कि अक्रिय युग्म प्रभाव क्या होता है। एक बच्चा बोल रहा है सर धात्विक गुण के कारण, बिस्मुथ का तो धात्विक गुण सबसे ज्यादा है, इसको तो इलेक्ट्रॉन देना चाहिए, देना चाहिए, देना चाहिए, इसको तो प्लस फाइव बनाना चाहिए, बनाना चाहिए, बनाना चाहिए, बट नहीं बनाना ना। अगर तुम ये बोलते हो कि सर धात्विक गुण के कारण ऐसा हो रहा है तो तुम्हारी गलत बात है। क्यों? क्योंकि धात्विक गुण का मतलब तो ये है कि इलेक्ट्रॉन देना चाहिए, देना चाहिए, देना चाहिए, और इलेक्ट्रॉन देगा, पांच इलेक्ट्रॉन देगा तो प्लस फाइव बनाएगा ना। तो अगर धात्विक गुण की बात होती है तो, तो उसको इलेक्ट्रॉन देना चाहिए ना, दिक्कत कहाँ है उसमें? अब समझें, अक्रिय युग्म प्रभाव समझते हैं, ठीक है। अब हम आपको समझाते हैं अक्रिय युग्म प्रभाव, ध्यान से सुनना। देखो भाई, छोटे बंदे मतलब इसमें क्या कम है, इसका Z कम है और इसका Z ज्यादा है, यही तो बात है। Z कौन होता है? परमाणु क्रमांक। इसका परमाणु क्रमांक कम है, कम है, कम है, और इसका ज्यादा है, इसमें ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, ज्यादा प्रोटॉन है, ये तो मतलब है। तो दोनों की परिस्थिति समझने की कोशिश करते हैं भाई, क्या है एक सीन है। चलो, कम परमाणु क्रमांक वाले की स्थिति समझते हैं कि उसके साथ क्या हो रहा है, क्यों नाटक नहीं करता वो, और ज्यादा परमाणु क्रमांक वाले के साथ क्या दिक्कत है। देखो, कम वाले को छोड़ दो, ज्यादा को समझ लो, एक ही बात होती है। जिसका परमाणु क्रमांक ज्यादा है ना, ये नाभिक है, नाभिक के बीच में काफी सारे कोश होते हैं और उसके बाद आता है बाह्यतम कोश, ठीक है। कम वाले में भी नाभिक होता है और उसके बाद आता है बाह्यतम कोश।
और बाह्यतम कोश में भी पास में एस होता है नाभिक के और दूर पी होता है। इसमें भी पास में एस होता है और दूर पी होता है, ठीक है। कम परमाणु क्रमांक है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कुछ ऐसी होगी, one S two, two S two, two P six, three S two, three P, ऐसी कुछ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी। परमाणु क्रमांक बहुत ज्यादा है तो कॉन्फ़िगरेशन भी बड़ी होती है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D ten, four S two, ऐसे। फोर एस टू के बाद भी चल सकते हो आप, इसमें कोई दिक्कत है नहीं, ठीक है। मतलब अब आती है बात आगे, बाह्यतम कोश कौन सा है? मान लो three D, three P six, three P six के बाद में आता है three D, three P six, four S two होता है। वैसे मैंने लिख दिया कॉन्फ़िगरेशन उस तरह से, बाकी थ्री पी के बाद में फोर एस आता है, ठीक है। तो थ्री पी सिक्स के बाद में फोर एस आएगा, यहाँ पर अगर अपन लिखना चाहें यहाँ आ जाएगा फोर एस टू, फिर आएगा थ्री डी टेन, पर उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये एनर्जी का क्रम है। यहाँ जो लिखा हुआ था वो एनर्जी का क्रम था, वहाँ पे जो लिखा हुआ था एनर्जी का क्रम था। बाह्यतम कोश के हिसाब से लिखोगे तो इसका विन्यास ऐसे ही लिखा जाएगा, बाह्यतम कोश फोर एस है उसको बाहर लिखा जाएगा, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D ten, four S two, इसको लिखेंगे ऐसे ही। बाह्यतम कोश यही रहेगा, ठीक है। और इसमें बाह्यतम कोश जो है वो आपका एक तरह से ऐसे है, ये आप मान लो ये जो थ्री वाला है, ये जो थ्री वाला है ये बाह्यतम कोश है, ठीक है, समझे। अब देखना ध्यान सुनना मेरी बात, इस बाह्यतम कोश को बचाने के लिए अंदर वाले लोग यहां बीच में गार्ड्स होते हैं, गार्ड, उस गार्ड का काम होता है कि वो बाह्यतम कोश को बचाए नाभिक से। ऐसे यहां पर भी गार्ड्स होंगे और उन गार्ड्स का काम होगा, गार्ड्स है ना, उनका काम होगा बाह्यतम कोश से नाभिक को बचाए, ठीक है। और उस गार्ड्स का जो काम होता है उसको बोलते हैं परिरक्षण प्रभाव। ये मैंने आपको लास्ट क्लास में पढ़ाया था, ध्यान से सुनना। नाभिक के पास जितने भी प्रोटॉन हैं, बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, नाभिक के पास जितने भी प्रोटॉन हैं वो सारे के सारे प्रोटॉन ये चाहते हैं कि बाह्यतम कोश के ऊपर इतनी ताकत लगाएं, इतनी ताकत लगाएं कि मजा आ जाए, ठीक है साहब।
पर गार्ड्स चाहते हैं कि कम ताकत लगे तो बेहतर है, है ना। ओके बॉस, यहां गार्ड्स कौन है? एस और पी। एस और पी जो होते हैं ना, एस ब्लॉक जब गार्ड के रूप में सामने आता है तो काफी अच्छा गार्ड होता है, एस काफी अच्छा गार्ड है। जो पी है, P Block के मेंबर, ये भी काफी अच्छे गार्ड होते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि नाभिक जो है एस और पी के ऊपर, बाह्यतम कोश के ऊपर जब ताकत लगाना चाहता है तो वो इस एस और इस पी का सामना करता है जो अंदर वाले होते हैं इनका, और ये एक अच्छे खासे गार्ड्स हैं। तो नाभिक की पावर जो है इधर और इधर पहुंचने से ये अच्छा खासा बचा लेते हैं, मजा मतलब इतनी दिक्कत नहीं होती, ये बच जाता है। अच्छे गार्ड्स हैं, मजबूत गार्ड्स हैं। पर जब बहुत ज्यादा परमाणु क्रमांक बढ़ जाता है तो हमें अलग-अलग प्रकार के गार्ड्स मिलते हैं। यहां जो हमें गार्ड्स मिलते हैं वो एस और पी के होते हैं, अंदर वाले कक्षक। बट जब बहुत ज्यादा परमाणु क्रमांक बढ़ जाता है तो हमें गार्ड्स के रूप में डी ब्लॉक भी प्राप्त होना शुरू हो जाता है। गार्ड्स के रूप में हमें एफ ब्लॉक भी आने वाले समय में प्राप्त होना शुरू हो जाता है। और सबसे बेकार बात यही है कि डी एंड एफ ब्लॉक जो है इनका परिरक्षण प्रभाव कम होता है, मतलब ये अच्छे लेवल के गार्ड्स नहीं होते। उससे क्या होता है समझना, नाभिक जो है वो बाह्यतम कोश के ऊपर अपनी पावर चाहता है। एक तो ज्यादा परमाणु क्रमांक होने के कारण यहां पे ज्यादा प्रोटॉन पड़े हुए हैं, ये बात तो सही है ही। अब ये ज्यादा प्रोटॉन से इस बाह्यतम कोश को बचाने की जिम्मेदारी किसके पास है? एस पी डी एफ के पास। एस एक काफी अच्छे लेवल का गार्ड है माना, उससे थोड़ा कमजोर होता है पी, पी लेवल का गार्ड। पी थोड़ा कमजोर हो सकता है ना, पी थोड़ा कमजोर होता है, तो मैं बिल्कुल बराबर नहीं बनाऊं हमारे गार्ड्स की ताकत को। एस सबसे अच्छा, पी उससे कमजोर। पर जो डी और एफ है ना, वो तो बहुत ही घटिया गार्ड्स होते हैं, ये तुम्हारे गार्ड्स हैं। अब जब आपका नाभिक अपना हमला शुरू करता है तो ये और ये उस हमले को झेलते हैं, बट इस डी और एफ के कारण ये लड़ाई हार जाते हैं और नाभिक एक बहुत भयंकर शक्ति से जो है बाह्यतम कोश के ऊपर प्रहार करता है। और बाह्यतम कोश में सबसे पहले कौन आ जाता है उसके सामने? एस।
तो डी और एफ ब्लॉक की, डी और एफ ब्लॉक की घटिया सी गार्डिंग होने के कारण, घटिया सी रक्षा करने की प्रवृत्ति होने के कारण नाभिक जो है वो इस एस के दोनों इलेक्ट्रॉनों को कतई जहर तरीके से पकड़ लेता है और एक ही गाना गाता है, जाने नहीं देंगे तुझे, जाने तुझे देंगे नहीं। मतलब नाभिक जो है, बड़े-बड़े लोगों में ये देखा गया है, देखो बड़े-बड़े लोगों में ये देखा गया है कि नाभिक में बहुत ज्यादा प्रोटॉन होने के कारण और डी और एफ के पुअर शील्डिंग इफेक्ट, कमजोर परिरक्षण प्रभाव के कारण बाह्यतम कोश के एस के इलेक्ट्रॉन को नाभिक बुरी तरह से पकड़ करके गाना गाता है, जाने नहीं देंगे तुझे, जाने तुझे देंगे नहीं। मतलब वो एस ब्लॉक के P Block से उसको मतलब नहीं है, तू जा, तू जा रे, तू तो जा, उसको जाने देता है वो, वो सारी ताकत किस पे लगा देता है, एस के ऊपर। इसीलिए आप लोग इस कॉन्सेप्ट से कंफ्यूज भी मत होना कि सर आपने तो कहा था ऊपर से नीचे जाने पे आसानी से इलेक्ट्रॉन निकल जाता है और फिर वो धातु बन जाता है, यहां आप बोल रहे हो कि जा नहीं पाएगा। अरे जा तो रहा है, जा रहा है ना, पी का, पी का जा रहा है, वो धातु तो बनेगा, आसानी से बनेगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। पर हम बात कर रहे हैं, हम समझना चाह रहे हैं कि प्लस थ्री और प्लस, प्लस फाइव में यहां पंगा क्यों आ रहा है। तो वहां हमने थोड़ा और डीप में जाके समझने की कोशिश करी, तब समझ में आया कि इसके और इसके कमजोर चौकीदारी के कारण, इसकी और इसकी कमजोर चौकीदारी के कारण एस जो है मारा गया। एस के साथ बहुत भूंडी हुई भाई साहब, बहुत ही भूंडी। बताओ साहब, यहां तक समझ में आया कि नहीं आया? नहीं आया तो फिर से पढ़ लेंगे यार, डरते हैं क्या? बोलो बोलो, कोई दिक्कत समझ परेशानी किसी को?
बताओ कमेंट करके, जल्दी से बताओ। एक मिनट। हाँ हाँ जी, वापस देखें, चलो वापस समझते हैं। भाई साहब एक बात तो बिल्कुल सही है कि इसका आकार छोटा है, इसके बाहर के इलेक्ट्रॉन निकलने से ज़्यादा जुड़ना आसान है, यहाँ आकार बड़ा है तो इलेक्ट्रॉन निकल सकता है। बट यहाँ एक और समस्या आई कि पांच इलेक्ट्रॉन निकालने में दिक्कत है इसको, पांच, पांच नहीं निकालूंगा, तीन निकाल दूंगा आसानी से, पांच नहीं निकालूंगा। क्यों है ऐसा, समझते हैं। जब हम इसको समझने गए तो हमें समझ में आया कि यार छोटे वाले बंदे में ना गार्ड्स बहुत अच्छे हैं, जिनका साइज कम है उनके गार्ड्स बहुत अच्छे हैं। तो गार्ड्स के अच्छा होने के कारण क्या हो रहा है कि एस और P Block के इलेक्ट्रॉनों को लगभग लगभग सेम ही मिल रही है पावर और कोई दिक्कत नहीं है। बट यहां पर क्या हुआ, प्रोटॉन बहुत ज्यादा बढ़ गए परमाणु क्रमांक बढ़ने के कारण और गार्ड्स आ गए एकदम घटिया क्वालिटी के। तो हुआ क्या कि नाभिक ने जाकर के सबसे ज्यादा ताकत किसके ऊपर दिखा दी, एस ब्लॉक के इलेक्ट्रॉनों के ऊपर। और जैसे ही उन्होंने एस ब्लॉक के इलेक्ट्रॉनों के ऊपर तगड़ी ताकत दिखाई, तगड़ी ताकत दिखाई, तो वो बेचारे कहीं जा ही नहीं पाए। और ये जो एस के दोनों इलेक्ट्रॉन हैं, ये इलेक्ट्रॉन बन के रह गए अक्रिय, ये बन के रह गए इनर्ट। मतलब रिएक्शन ही नहीं कर पा रहे, जा ही नहीं पा रहे। तो अब केवल कौन जा सकता है, पी के इलेक्ट्रॉन। और यहां पे पंद्रहवें वर्ग में क्या होता है, N S, N S two, N P three. तो ये जो पी के तीन इलेक्ट्रॉन हैं ये जा सकते हैं। तो अगर ये जाएंगे तो प्लस थ्री तो आराम से शो होगा बड़े वाले में, बट प्लस फाइव नहीं हो सकता। यहां ऊर्जा दोगे तो ऐसा कुछ नहीं है, इसकी पावर जितनी इसके ऊपर है उतनी इसके ऊपर है, क्योंकि बीच में गार्ड्स खड़े हुए हैं। तो एस भी जा सकता है और पी भी जा सकता है। तो ये प्लस थ्री भी शो कर सकता है, प्लस फाइव भी शो कर सकता है। माना कि ये प्लस थ्री शो करने में ज्यादा नाटक करेगा, ये कम नाटक करेगा, बट ये प्लस फाइव तो बिल्कुल भी नहीं करेगा, क्योंकि ये दो इलेक्ट्रॉन जा ही नहीं सकते। तो जो आपके एस के इलेक्ट्रॉन का युग्म था, जो आपके एस के इलेक्ट्रॉन का युग्म था, वो हो चुका है अक्रिय, और ये उत्पन्न हुआ एक प्रभाव, इसलिए इसको बोलते हैं अक्रिय युग्म प्रभाव, इसलिए इसको बोलते हैं अक्रिय युग्म प्रभाव। बताओ आ गया समझ में?
मक्खन है। एस ब्लॉक के इलेक्ट्रॉन युग्म भाग नहीं ले पाते, अक्रिय हो जाते हैं। और यह प्रभाव अक्रिय युग्म प्रभाव है। बहुत ज्यादा, बहुत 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 ज्यादा ताकत लगाओगे तो ये दो निकलेंगे। पी के ले जा, तू जा रे, तू ले जा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। एस के मैं जाने नहीं दूंगा, एस के जाने तभी दूंगा जब कोई बहुत बड़ा बंदा मेरे सामने आएगा। डन। तो अब समझ में आ गया। अब एक प्रश्न का जवाब आपको मिल गया, अक्रिय युग्म प्रभाव को समझा दिया, ऊपर से नीचे आने पर यह कहानी रहती है। अब एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आता है वो हम आपको बताते हैं। Topic related question number one, अच्छा क्वेश्चन है। देखो, bismuth plus three, three plus या बिस्मिथ फाइव प्लस, आपको ही बताना है कि इन दोनों में से कौन अच्छा, दोनों में से कौन अच्छा ऑक्सीकारक है, कौन अच्छा ऑक्सीकारक है, बताओ जल्दी से, फटाफट से बताओ।
जल्दी से बताओ फटाफट। देखो, ऑक्सीकारक वो होता है जिसका खुद का अपचयन हो, और अपचयन होता है ऑक्सीकरण संख्या में कमी। सही है, और पूरा लिख देता हूं यार। अब आप ये सोचो, ऑक्सीकारक वो अच्छा होगा जिसका खुद का अपचयन होगा। ये मैं पढ़ा चुका हूं, पढ़ा चुका हूं भाई। खुद का अपचयन होता है, सामने वाले का ऑक्सीकरण करवाता है, ऑक्सीकारक कहलाता है। तो अच्छा ऑक्सीकारक वो है जिसका खुद का अपचयन हो रहा हो। खुद का अपचयन मतलब जो अपनी ऑक्सीकरण संख्या को कम करना चाहता हो। बी आई थ्री प्लस तो एक स्थायी ऑक्सीकरण अवस्था है, उसको तो कम करने की जरूरत पड़ेगी नहीं। पर जो बी आई प्लस फाइव है ना, ये चाहेगा कि इसकी ऑक्सीकरण अवस्था बदल करके बी आई थ्री प्लस हो जाए, क्योंकि ये ऑक्सीकरण अवस्था कम स्थायी है इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण, और ये वाली ज़्यादा स्थायी है। सही है ना बात? तो ये चाहता है कि बी आई प्लस फाइव चाहेगा कि जल्दी से मुझे मौका मिल जाए तो मैं बी आई थ्री प्लस बन जाऊं। तो ये फटाफट से इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा भाई, दो प्लस खत्म करने के लिए दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, जहां से मौका मिलेगा जल्दी से अपना अपचयन करवाएगा, और जैसे ही इसका अपचयन होगा वैसे ही ये बी आई थ्री प्लस में बदल जाएगा। सीधी सी बात है। अब इसने अगर अपने अंदर इलेक्ट्रॉन जोड़े तो कहीं से तो निकाले होंगे, और जहां से निकालें उसका उसने क्या करवा दिया, ऑक्सीकरण। इसलिए ये बन गया ऑक्सीकरण करवाने वाला एजेंट, और इसलिए हम इसको बोलते हैं ऑक्सीकारक। तो बेहतर ऑक्सीकारक कौन होगा? दोनों में से बेहतर ऑक्सीकारक होगा बी आई फाइव, क्योंकि बी आई फाइव जो है वो बी आई थ्री प्लस में बदलना चाहेगा, उसके लिए वो इलेक्ट्रॉन निकालेगा, वो इलेक्ट्रॉन सॉरी उसके लिए वो इलेक्ट्रॉन जोड़ेगा, और वो इलेक्ट्रॉन जब जोड़ेगा तो किसी में से तो निकालेगा, और जिसमें से भी निकालेगा उसका क्या हो जाएगा, ऑक्सीकरण।
वापस बताऊं, देखो एक अच्छा ऑक्सीकारक वो होता है जिसका खुद का अपचयन हो, ये याद रखिएगा। ऑक्सीकारक मतलब ऑक्सीकारक, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, जो सामने वाले का ऑक्सीकरण करवाए, तो खुद का क्या कराएगा? अपचयन। तो इन दोनों में से अपना अपचयन कौन करवाना चाहेगा? वो जिसको दिक्कत है। अपचयन का मतलब होता है ऑक्सीकरण संख्या को कम करवाना। इसको दिक्कत है नहीं, ये तो स्टेबल है। प्लस फाइव स्टेबल नहीं होता। प्लस फाइव का मतलब है बी आई के साथ बहुत ज्यादा जबरदस्ती करके तुमने उसके पांच इलेक्ट्रॉन निकाले, जबकि वो इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण तीन इलेक्ट्रॉन निकालने में कंफर्टेबल था, पांच चाहता नहीं था कि पांच निकाले जाएं। तुमने कुछ हरकत की है जिसके कारण उसको निकालने पड़े। तो जैसे ही उसको मौका मिलेगा वापस प्लस फाइव से किसमें जाना चाहेगा? प्लस थ्री में। उसके लिए उसको क्या चाहिए होंगे? इलेक्ट्रॉन। तो सामने अगर कोई बंदा आ जाए तो वो उसको कहेगा भाई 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 सुनना, इलेक्ट्रॉन दे दे यार, मेरे को जल्दी से प्लस थ्री में जाना है, मैं दुख पा रहा हूं मेरे जीवन में। तो सामने वाला कहेगा इलेक्ट्रॉन चाहिए, ले इलेक्ट्रॉन। तो जैसे ही सामने वाला अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन निकालेगा, सामने वाले का क्या हो गया? ऑक्सीकरण। और फटाफट से फटाफट से आपके बी आई प्लस ने इलेक्ट्रॉन लिए और प्लस थ्री में बदल गया। तो बी आई प्लस फाइव ने सामने वाले को रिक्वेस्ट करी इलेक्ट्रॉन दे दे भाई। तो जब इलेक्ट्रॉन निकाले उसमें से तो सामने वाले का हो गया ऑक्सीकरण। तो बी आई प्लस फाइव जो है खुद वो बन गया ऑक्सीकरण कराने वाला एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बोले तो ऑक्सीकारक। आ गया समझ में अब तो? ठीक है, एक क्वेश्चन कर लें लास्ट, फिर छुट्टी करते हैं। चलो अच्छा क्वेश्चन है। बी आई आई फाइव व बी आई एफ फाइव में से कौन अस्तित्व में रहेगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आज का स्टार क्वेश्चन है ये। और जब मैंने बोल दिया अच्छा क्वेश्चन है तो छोड़ना नहीं है उसको, या चलो दिल नहीं लगाते हैं, स्टार ही लगाते हैं। फाइव स्टार क्वेश्चन है, ठीक है, काफी अच्छा क्वेश्चन है ये। बताओ B I F five I five और बी आई एफ फाइव में से कौन अस्तित्व में रहेगा? इसके बाद क्लास खत्म। This is the last question.
देखें बी आई फाइव, आपको पता है बी आई आई फाइव के अंदर बी आई किस स्थिति में और आई किस स्थिति में? बी आई आई फाइव में बी आई की ऑक्सीकरण अवस्था है प्लस पांच और आयोडीन की है minus one. B I I five bismuth iodide, इसके अंदर लास्ट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान सुनो। Bismuth iodide B I I five, इसके अंदर जो आपका बिस्मिथ है ना, उसकी ऑक्सीकरण अवस्था है प्लस पांच। कैसे पता? इसको एक्स मान लो, आयोडीन की माइनस वन, पांच आयोडीन है तो माइनस का पांच बराबर zero, x is equal to plus का पांच, ठीक है। और आयोडीन की कितनी है? माइनस का वन, ठीक है। बी आई एफ फाइव के अंदर सेम स्थिति है, बिस्मिथ प्लस पांच पे है, फ्लोरीन माइनस वन पे है, पांच फ्लोरीन माइनस का फाइव, ठीक है। बिस्मिथ आयोडाइड के अंदर दो लोग हैं, एक है बिस्मिथ और एक है आयोडीन। जब क्वेश्चन समझा ही रहे हैं तो ऐसा समझाए ना कि आपके पास गुंजाइश ही नहीं रहे ये बोलने की कि सर समझ में नहीं आया, ठीक है। चलो मैं ऐसे ही पढ़ाता हूँ P Block, बहुत मजा आता है पढ़ने में। बिस्मिथ, बिस्मिथ बोला आयोडीन, आयोडीन फुग्गा है, फुग्गा मतलब मोटा, मोटा मतलब बड़ा, क्योंकि आयोडीन हैलोजन फैमिली में सबसे नीचे आता है, आपको पता होनी चाहिए बात। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, फिर कल बाहर आई आंटी, ये नहीं भूलना है कभी। तो आई सबसे बड़ा है, ठीक है, आई बड़ा है, फ्लोरीन का साइज छोटा है, सी उससे बड़ा, बी आर उससे बड़ा, और आई सबसे मोटा है, ठीक है। और मोटे लोगों को इलेक्ट्रॉन पसंद नहीं होते पहली बात तो, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन को रख नहीं सकता अपने ऊपर ज्यादा। भाई खुद का घर नहीं संभल रहा, जैफ मेरे पास कम है, मेरा खुद का घर नहीं संभल रहा। आई आई कहता है मेरा खुद का घर नहीं संभल रहा, मेरे ऊपर इलेक्ट्रॉन मत रखो, ठीक है। तो बिस्मिथ और आयोडीन साथ में आ गए, बॉन्ड बना लिया, ठीक है। ध्यान सुनना मेरी बात। बिस्मिथ ने आयोडीन को बोला अपने दुख, बिस्मिथ बोला आयोडीन से कि आयोडीन भाई सुन रहे हो? हाँ बोलो। बोले यार मेरे को ना प्लस फाइव में रहना पसंद नहीं है, पता है क्यों? क्योंकि मेरे साथ ना अक्रिय युग्म प्रभाव लगा हुआ है और अक्रिय युग्म प्रभाव के कारण मैं प्लस फाइव में ज़्यादा रह नहीं सकता, मुझे चाहिए प्लस थ्री, मेरी ज़िंदगी में प्लस थ्री ठीक है।
तो आयोडीन भी कहता है यार एक बात बताऊं दिल की, वैसे बिस्मिथ बुरा मत मानना, बट मेरे को भी ना ये माइनस पसंद नहीं है। बताऊं क्यों? क्योंकि मैं भी मोटा हूं यार, और मेरा ना मोटा होने के कारण ना मेरा जैफ नहीं है, तो मैं जो इलेक्ट्रॉन फोकट का पड़ा हुआ है ना मेरे ऊपर माइनस का वन, वो मैं झेल नहीं पाता हूं। अब वो अपने बीच में रिश्ता बन चुका है, तो अब क्या बोलूं। बाकी तुम जो है, मैं भी नहीं चाहता हूं कि तुम प्लस फाइव में रहो, और जैसे तुम प्लस फाइव में दुखी हो ना यार, वैसे ही मैं ना माइनस वन में दुखी हूं, तो चलो कुछ एडजस्ट कर लेते हैं। तो बिस्मिथ कहता है क्या एडजस्ट करें बताओ। तो बोले एक काम करो, मेरे पास पांच आयोडीन है, पांचों के पांचों को तो मुक्ति नहीं मिल सकती, बट एक काम करो दो आयोडीन को मुक्ति दे दो। तो बिस्मिथ कहता है अरे भाई मजा आ जाएगा, एक काम करते हैं, मेरे पास तो प्लस फाइव है, तुम पांचों आयोडीन के पास एक एक इलेक्ट्रॉन है, तो मैं प्लस फाइव हूं तो माइनस फाइव हो, एक काम करो ना, दो आयोडीन को बोलो मेरे को इलेक्ट्रॉन दे दे, अगर दो आयोडीन मेरे को इलेक्ट्रॉन दे देंगे ना तो मैं प्लस फाइव से फिर प्लस थ्री में चला जाऊंगा। तो आयोडीन कहता है ठीक है बॉस अभी करते हैं। पांच आयोडीन में से तीन आयोडीन बचते हैं और बाकी के दो आयोडीन निकल जाते हैं। तो अब बिस्मिथ की जो ऑक्सीकरण अवस्था निकल के आती है वो है प्लस थ्री, और वो दोनों आयोडीन आपस में घर बसा लेते हैं और आई टू बन जाता है, और वहां पर उनके ऊपर से माइनस भी हट जाता है, जो कि वो चाहते थे, जो कि वो चाहते थे, जो कि वो चाहते थे, जो कि वो चाहते थे। तो बिस्मिथ ने अपना दुख रोया आयोडीन के आगे, आयोडीन ने अपना दुख रोया बिस्मिथ के आगे, दोनों के बीच में डील हो गई और बिस्मिथ बदल गया प्लस फाइव से प्लस थ्री में, और बिस्मिथ आयोडाइड खत्म, यह अस्तित्व में रह ही नहीं पाया, ये तुरंत किसमें बदल गया, बी आई आई थ्री में। ठीक है, घर बस गया उसका, सही बात है। बिस्मिथ यहां पर वही अपने दुख रो रहा है, पर इस बार वो दुख रो रहा है एकदम फिट। डोले शोले वाले फ्लोरीन के सामने। फ्लोरीन तो चाहता है उसको इलेक्ट्रॉन मिले और वो F minus में रहे। फ्लोरीन इस दुनिया का सबसे ज्यादा विद्युत ऋणात्मक तत्व है, फॉन्सल ब्रिसी में मैंने आपको याद करवाया था। वो तो चाहता है उसके पास इलेक्ट्रॉन हो। तो बिस्मिथ बोलता है भाई सुनना। फ्लोरीन बोलता है हाँ बोल क्या है। बोले यार देखो मेरे साथ एक समस्या है, मैं प्लस फाइव में हूँ और मेरे साथ प्लस फाइव स्टेबल नहीं है, मैं इस प्लस फाइव को छोड़ के जाना चाहता हूँ। एक काम करते हैं ना, वो आयोडीन ने मेरी बात मान ली थी, पता है, उसने मुझे दो इलेक्ट्रॉन दे दिए, उसके बाद मैं प्लस थ्री में चला गया और आयोडीन खुश होकर के निकल गया। फ्लोरीन बोलता है देख मेरी बात ध्यान सुन, पहली बात तो ये कि वो आयोडीन क्या करता है ना, उससे मुझे कोई मतलब नहीं है। आयोडीन है मोटा बुग्गा, उसको संभाले जाते नहीं है इलेक्ट्रॉन, इसलिए उसने तेरे साथ कर ली डील। मैं हूं एकदम सख्त लौंडा, मैं हिलूंगा नहीं अपनी जगह से। डोले चोले बने हुए हैं, इलेक्ट्रॉनों को मैं आराम से संभाल सकता हूं और मैं एफ माइनस वन बन करके बहुत स्टेबल हूं, समझ गया? तो तेरे पास दो ही ऑप्शन है, सुन ले कान खोल के। पहला ऑप्शन, या तो तू यहां से निकल और ये बिल्कुल पूरी तरह से खत्म आज से रिश्ता तेरा मेरा, और या फिर अगर तेरे को मेरे साथ रहने का है ना तो तेरे को प्लस फाइव बन के रहना पड़ेगा। मेरे पास जो पांच के पांच फ्लोरीन है ना, वो सबके सब पे माइनस वन रहेगा। हम एक भी, एक भी मतलब एक भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। तेरी ऐसी की तैसी, तेरे को नहीं बनाना बॉन्ड मत बना, बट जब भी तू बनाएगा ना, मुझे वही सिस्टम चाहिए कि तू आएगा प्लस फाइव में और मैं लेके आऊंगा मेरे पांच फ्लोरीन और फिर बनेगा हमारे बीच में बॉन्ड। बोल मंजूर है? बिस्मित बोलता है ठीक है, क्या कर सकते हैं, ऑप्शन तो है ही नहीं कुछ। बढ़िया, खुश रहो। तो ये बी आई एफ फाइव जो है ऐसे कैसा रहता है। तो कौन अस्तित्व में होगा? बी आई आई फाइव अस्तित्व में होगा, और आपका जो बी आई एफ फाइव है, ये जो आई फाइव है ये तो उड़ जाएगा, इसको तो इसने बेवकूफ बना दिया फुग्गे को, ठीक है, ये तो बेवकूफ बन गया, पर ये नहीं बना, ये एकदम मजबूत था, ये मजबूत था। इसने कहा हम नहीं सुनेंगे किसी की, हम नहीं सुनेंगे किसी की, ठीक है। और माइनस वन कैसे आया? इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना। इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने का बहुत सिंपल है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है दो कॉमा सात, तो एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने से माइनस वन जल्दी बनता है, इसलिए वो एफ माइनस में ज़्यादा स्टेबल है। ठीक है साहब, बताओ बॉस समझ में आ गया? तो ये एक अच्छा क्वेश्चन था, ये एग्जिस्ट करेगा ये एग्जिस्ट नहीं करेगा। अक्रिय युग्म प्रभाव के कारण ये तो निकल जाएगा, बट यहाँ पे एफ की ज़्यादा विद्युत ऋणात्मकता होने के कारण बी आई कन्वर्ट नहीं कर पाएगा खुद को, और जैसा है उसको वैसे का वैसा ही रहना पड़ेगा। ये थी P Block की कहानी। हाँ, धमकी यहां मिली उसको कतई जहर धमकी। अब बताओ भैया मजा आ रहा है नहीं आ रहा P Block में? आ रहा है ना मजा, यही हम समझा रहे थे कक्षा में। अब आपकी डेढ़ घंटे की P Block मैं अच्छे से इसलिए ले पाया क्योंकि मेरे ऊपर Chemistry का भार है केवल, तो मुझे लग रहा है कि मैं Chemistry में अपनी जान फूंक सकता हूं, लंबे समय की क्लासेस ले सकता हूं। इसलिए मैं कह रहा हूं हर एक टीचर को अपना अपना काम करने दो, फ्री माइंड से बेस्ट देगा अपना। अब शाम को सुभाष सर की क्लास अटेंड करना, एक भी बच्चा ऐसा नहीं होना चाहिए जो क्लास के अंदर पढ़ाई के अलावा कोई भी कमेंट करे। आप सभी बच्चों से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं, आपको पढ़ाई की बात करनी है, सर ये टॉपिक कैसे हुआ, सर समझ में आ गया, सर बहुत अच्छा लग रहा है, नहीं समझ में आ रहा तो पूछो, सर इस चीज़ में थोड़ी दिक्कत है वापस समझा दो। ये सब पढ़ाई की बात। हम एएसएल के बच्चे हैं यार, हम केवल पढ़ाई की बात करते हैं। और एएसएल पे मैं कोई भी कदम उठा रहा हूं तो आपकी अच्छे भविष्य के लिए, आपके अच्छे नंबरों के लिए उठा रहा हूं। मुझे विश्वास है वो चीज़ काम करेगी।
ओके, तो इसी के साथ बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर। अब आज आपको एक होमवर्क दे दूं फटाफट कमेंट करके। एक तो इंस्टाग्राम पे टैग करना तुम लोगों ने कम कर दिया है, उसको थोड़ा बढ़ाओ, अच्छा लगता है देख करके। तो इंस्टाग्राम पे ज़्यादा टैग करा करो, टेलीग्राम पे एक्टिव रहा करो, और शाम वाली क्लास मिस मत करना, भले ही बूस्टर पैक कराना पड़े, सर की क्लास में फुल बच्चे होने चाहिए। बहुत मेहनत से संडे को भी क्लास हो रही है, हम लोग आपके लिए जितना हो सकता है कर रहे हैं, आपको भी रिटर्न में केवल और केवल क्लास अटेंड करनी है, हम आपसे इतनी रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। और बस ये बात है। और जल्दी ही एप्लीकेशन के ऊपर भी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, फिजिक्स के अभी थोड़े दिन चलते हैं यूट्यूब पे, फिर एप्लीकेशन पे आ जाएंगे, ठीक है। बढ़िया, बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर, ध्यान रखो, खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ाई करते रहो, ऐसी मेहनत करते रहो, सब आपके साथ हैं और सब लोग आप ही के लिए काम कर रहे हैं और आप ही के लिए काम करते रहेंगे। कमेंट का इंतजार रहेगा, सभी बच्चों को कमेंट करना है और कमेंट करके आपको जो आपने आज पढ़ा उसमें जो सबसे अच्छी बात आपको लगी वो आपको कमेंट सेक्शन में लिखनी है। बाबा जय हिंद, टेक केयर, ध्यान रखो, खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ाई करते रहो। P Block को तो ऐसा पढ़ेंगे, ऐसा पढ़ेंगे, जेई NEET बोर्ड में से एक भी नंबर नहीं कटने देंगे। जय हिंद, bye bye, take care. PDF Telegram में मिल जाएगी। बाय।